गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग देखेंगे multiplication of algebraic expression. Means algebraic expression को कैसे मल्टीप्लाई इनटू गुना किया जाता है। तो Algebric एक्सप्रेशन है तो क्या होगा, इसमें कांस्टेंट भी होगा और वेरिएबल भी होगा। वैसे एक्सप्रेशन को हमको मल्टीप्लाई करना है। जैसे यहाँ पर है six x y into minus three x square y. इसको ऐसे भी बोल सकता है कि multiply six x y and minus three x square y, इस दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, या ऐसे लिखे बात सेम है, ठीक। तो जब भी Algebric मल्टी Multiplication हो, Algebric एक्सप्रेशन का Multiplication हो, तो कांस्टेंट को कांस्टेंट से मल्टीप्लाई किया जाता है और वेरिएबल को वेरिएबल से। जैसे देखिए यहाँ कांस्टेंट क्या है, सिक्स है और माइनस थ्री है, तो क्या कर दिए, six into minus three, constant को कांस्टेंट से मल्टीप्लाई किए। वेरिएबल यहाँ क्या है, एक्स और वाई है, यहाँ एक्स स्क्वायर वाई है, तो एक्स को एक्स स्क्वायर से और वाई को वाई से, ठीक। तो सिक्स इंटू माइनस थ्री कर दिए। फिर एक्स, एक्स के पावर क्या है, वन, एक्स को एक्स स्क्वायर से और वाई को वाई से, देखिए यहाँ इंटू किए हैं, समझ में आ रहा होगा। अब देखिए सिक्स थ्री जा एटीन होता है और प्लस माइनस का Multiplication माइनस होता है, इसलिए माइनस एटीन। Multiplication में पावर ऐड होता है, जैसे x का पावर यहाँ वन है, कुछ नहीं है तो वन है, यहाँ टू है, तो दोनों में मल्टीप्लाई है तो क्या हो जाएगा, पावर ऐड हो जाएगा, आपने एक्सपोनेंट में पढ़ा है। तो x का पावर क्या हो जाएगा, वन प्लस टू। क्यों वन प्लस टू, क्योंकि यहाँ x का पावर वन है, यहाँ टू है। फिर यहाँ देखिए y के पावर वन, यहाँ भी y के पावर वन है, तो दोनों मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, y to the power one plus one, ठीक। तो यहाँ minus eighteen x to the power three y to the power two हो जाएगा ऐड होने के बाद, यही आंसर। ठीक है स्टूडेंट, समझ में आ रहा होगा। एक और क्वेश्चन देखते हैं, minus six x to the power five into five x square. देखिए पहले किसको किसको मल्टीप्लाई करेंगे, कांस्टेंट को। माइनस सिक्स इंटू फाइव कितना हो जाएगा, minus six into five minus thirty, ठीक। अब यहाँ x के पावर फाइव है, यहाँ क्या है, x के पावर टू, तो Multiplication में पावर ऐड होगा तो x के पावर क्या हो जाएगा, फाइव प्लस टू। अब फाइव प्लस टू सेवन होता है ना, तो x to the power seven, तो minus thirty x to the power seven, यही आंसर हो जाएगा। एक और देखिए, two by three x square y into three by five x y square, ठीक। तो पहले किसको मल्टीप्लाई करेंगे, कांस्टेंट को, टू बाई थ्री और थ्री बाई फाइव को देखिए मल्टीप्लाई कर दिए। अब यहाँ x का पावर कितना है, टू, देखिए x के पावर टू, यहाँ पर x के पावर क्या है वन, तो x के पावर देखिए प्लस वन कर दिए ना, क्यों, multiplication में पावर ऐड होता है, तो x के पावर टू प्लस वन कर दिए। फिर देखिए यहाँ y है, y के पावर वन तो y के पावर वन, यहाँ क्या है y के पावर टू तो प्लस टू हो गया y के पावर में, क्योंकि multiplication में पावर ऐड होता है। ठीक, अभी देखिए ये थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा, कट जाएगा, तो क्या बचेगा टू बाई फाइव। देखिए टू बाई फाइव, यहाँ x to the power two plus one three, और y to the power भी वन प्लस टू थ्री हो गया। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखिए minus one by twenty seven a square b square into minus nine by two a cube b c square. तो पहले किसका multiplication, नंबर का, तो minus one by twenty seven into minus nine by two, देखिए दोनों नंबर को मल्टीप्लाई कर दिए ना यहाँ पर। अब ए का पावर टू है तो ए के पावर टू, आगे देखिए ए यहाँ पर है, ए के पावर थ्री है तो ए के पावर टू प्लस थ्री हो गया। फिर बी का पावर क्या है यहाँ टू, तो बी के पावर टू, यहाँ पर बी के पावर वन है ना, तो पावर में देखिए प्लस वन हो गया। यहाँ सी नहीं है लेकिन यहाँ सी है, सी स्क्वायर तो सी स्क्वायर लिख दिए। अब ये नाइन और ट्वेंटी सेवन कटेगा, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, तो नाइन और ट्वेंटी सेवन कटाइएगा तो यहाँ थ्री हो जाएगा, और थ्री टू जा सिक्स, तो माइनस वन बाई सिक्स हो गया है ना, सॉरी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो plus one by six. A to the power कितना हो जाएगा यहाँ थ्री और two five, B to the power two और one three and C square, और यही आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, minus three by five S square T into fifteen by seven S T square U into seven by nine S U square. तो पहले किसका multiplication, नंबर्स का, तीनों नंबर्स को कांस्टेंट को मल्टीप्लाई। अब एस के पावर टू है, देखिए एस के पावर टू, फिर यहाँ क्या है एस के पावर वन तो प्लस वन, यहाँ एस के पावर वन तो अगेन प्लस वन, फिर देखिए यहाँ टी का पावर कितना है वन तो वन, फिर यहाँ टी का पावर कितना है टू तो प्लस टू कर दिया, इसमें टी नहीं है। फिर देखिए यहाँ यू नहीं है लेकिन यहाँ यू है, यू का पावर वन, और फिर यू का पावर टू है तो प्लस टू कर दिए। ठीक है, अब सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, देखिए फाइव फाइव थ्री जा फिफ्टीन, यहाँ थ्री होगा तो माइनस थ्री इंटू थ्री बचेगा ना, ये सेवन सेवन कैंसिल आउट तो ये सिर्फ नाइन बचेगा। फिर देखिए थ्री थ्री जा नाइन, नाइन नाइन कट के क्या हो जाएगा माइनस वन, एस का power two plus one plus one ये कितना हो जाएगा फोर, टी का power two plus one three और यू का पावर भी थ्री, यही आंसर। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है five a square b under bracket, bracket के अंदर है three a square minus four a b plus six b square. ठीक, तो जब भी ऐसा क्वेश्चन रहे तो जो ब्रैकेट के बाहर रहता है उसका multiplication सब में होगा, मीन्स इसका multiplication थ्री ए स्क्वायर में भी होगा, इसका multiplication minus four a b में भी होगा, और इसका multiplication सिक्स बी स्क्वायर में भी होगा। मीन्स जो ब्रैकेट के बाहर रहेगा उसका multiplication बारी बारी से सब में होगा। ठीक, देखिए यहाँ किए हैं जब इसका Multiplication थ्री ए स्क्वायर से होगा तब फाइव इंटू थ्री कितना हो जाएगा, फिफ्टीन, फिफ्टीन। अब ए का पावर टू है, यहाँ ए का पावर भी टू है, तो ए का पावर क्या हो जाएगा, टू प्लस टू। यहाँ बी का पावर टू है लेकिन इसमें बी है नहीं है तो बी का पावर टू ही रह जाएगा। फिर इसका Multiplication जब माइनस फोर ए बी में होगा तो फाइव इंटू माइनस फोर कितना हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी, फाइव फोर जा ट्वेंटी, प्लस माइनस माइनस। अब ए का पावर टू है, यहाँ ए का पावर वन है तो ए के पावर टू प्लस वन। फिर देखिए बी का पावर टू है, यहाँ बी का पावर वन है तो बी का पावर टू प्लस वन। फिर इसी का Multiplication जब इसमें होगा सिक्स बी स्क्वायर में तो फाइव सिक्स जा थर्टी, ए का पावर टू है, यहाँ ए का पावर नहीं है तो ए का पावर सिर्फ टू रह गया। यहाँ बी का पावर टू है, यहाँ बी का पावर टू है तो बी का पावर टू प्लस टू हो गया। अब इसी को लिख देना है fifteen, A to the power कितना हो जाएगा four, B square minus twenty, A to the power three हो जाएगा ना टू प्लस वन, बी का पावर भी three plus thirty, A square B के पावर फोर, और यही आंसर। नेक्स्ट है five x plus seven bracket में into three x plus four under bracket. तब क्या करेंगे तो ध्यान दीजिए, इस फाइव एक्स का Multiplication थ्री एक्स में भी होगा और फोर में, माने फाइव एक्स का Multiplication इसमें होगा, फिर सेवन का Multiplication इसमें होगा। देखिए फाइव एक्स का Multiplication, फिर सेवन का Multiplication, फिर फाइव एक्स को क्या करेंगे तो फाइव एक्स का Multiplication थ्री एक्स में भी होगा और फोर में भी होगा, सेवन का Multiplication भी थ्री एक्स में भी होगा और फोर में भी होगा। तो देखिए फाइव एक्स को जब थ्री एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे तो पहले नंबर नंबर को कांस्टेंट कांस्टेंट से, तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, एक्स का पावर वन, यहाँ भी वन, तो एक्स का power one plus one. Five x जब फोर में मल्टीप्लाई होगा तो फाइव फोर जा ट्वेंटी, यहाँ एक्स है लेकिन यहाँ एक्स नहीं है फोर में, तो सिर्फ एक्स रह जाएगा। फिर देखिए सेवन को थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन एक्स और सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। अब फाइव एक्स का पावर टू, ट्वेंटी और ट्वेंटी वन ऐड करेंगे क्योंकि दोनों सेम ना है, ट्वेंटी एक्स और ट्वेंटी वन एक्स, तो एक्स एक्स दोनों में दोनों सेम है, लाइक लाइक algebric एक्सप्रेशन है, तो twenty plus twenty one forty one x plus twenty eight and यही आंसर। नेक्स्ट है seven x plus two y into x plus four y. देख लीजिए सेवन एक्स का Multiplication x plus four y में, फिर टू वाई का Multiplication x plus four y में, ठीक। सेवन एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे एक्स में तो seven x square, four y में तो twenty eight x y, two y को एक्स में करेंगे तो two x y, two y को फोर वाई में तो एट वाई स्क्वायर। अब seven x square twenty eight x y और टू एक्स वाई, देखिए दोनों लाइक है, एक जैसा है, एक्स वाई एक्स वाई है, तो ट्वेंटी एट और टू कितना हो गया thirty x y plus eight y square. इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये समझ में आएगा, देखिएगा बना करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये बना हुआ है और आपको समझ में भी आएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, ले लिए होंगे स्क्रीनशॉट। अब नेक्स्ट आगे देखते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ठीक, नेक्स्ट Multiplication है three x plus two y minus four x minus y plus two. देखिए ये भी ब्रैकेट में, यह भी ब्रैकेट में, तो क्या करेंगे, पहले थ्री एक्स का Multiplication इसमें होगा, देखिए three x into this plus two y का, प्लस टू वाई का Multiplication फिर इसी में हुआ, देखिए लिखे हैं, फिर माइनस फोर का Multiplication फिर इसमें हुआ, देखिए लिख दिए हैं, ठीक। अब देखिए थ्री एक्स जब मल्टीप्लाई होगा तो तीनों में होगा बारी बारी से, ठीक। देखिए थ्री एक्स जब एक्स में होगा तो थ्री एक्स के साथ यहाँ वन न है तो one into three three, x into x x square, क्यों, क्योंकि एक्स का पावर वन यहाँ भी वन, तो वन प्लस वन टू हो जाएगा ना पावर। फिर थ्री एक्स का Multiplication जब वाई में होगा तो क्या हो जाएगा, माइनस थ्री एक्स वाई, क्यों, प्लस थ्री और माइनस वन तो minus three x into y x y, ठीक। यहाँ पावर ऐड नहीं हुआ, क्यों, क्योंकि एक्स अलग वाई अलग है, अगर एक्स एक्स चाहे वाई वाई रहता तब पावर ऐड होता है, ठीक है। अब थ्री एक्स का Multiplication जब टू में होगा तो three into two six x. अब नेक्स्ट देखिए टू वाई का Multiplication एक्स में होगा तो क्या हो जाएगा, टू एक्स वाई। फिर टू वाई का Multiplication माइनस वाई में होगा तो plus minus minus two y into y y square, ठीक है। फिर प्लस टू और प्लस टू वाई तो two into two four y, ठीक है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट देखिए माइनस फोर का Multiplication एक्स में तो माइनस फोर एक्स, फिर minus minus plus four y, फिर माइनस फोर और प्लस टू तो माइनस प्लस माइनस एट हो जाएगा, ठीक। अब क्या करते हैं कि जो लाइक है उसको ऐड करते हैं, जैसे देखिए थ्री एक्स स्क्वायर है और कहीं एक्स स्क्वायर दिखाई दे रहा है, कहीं एक्स स्क्वायर नहीं है, देख लीजिए, तो सिर्फ थ्री एक्स स्क्वायर। फिर माइनस थ्री एक्स वाई है और कहीं एक्स वाई वाला टर्म है तो देखिए यहाँ है एक्स वाई, और कहीं है तो और कहीं नहीं है, दो जगह है एक्स वाई वाला, तो माइनस थ्री एक्स वाई या प्लस टू एक्स वाई, तो माइनस थ्री और प्लस टू माइनस वन ना होता है तो माइनस वन एक्स वाई चाहे माइनस एक्स वाई, ठीक है। फिर देखिए सिक्स एक्स है और यहाँ क्या है माइनस फोर एक्स है, तो प्लस सिक्स और माइनस फोर क्या हो जाएगा प्लस टू एक्स। फिर देखिए एक्स वाई तो हो गया है, माइनस टू वाई स्क्वायर और वाई स्क्वायर कहीं नहीं है तो माइनस टू वाई स्क्वायर। फिर देखिए फोर वाई है और फोर वाई और वाई कहीं है तो यहाँ है फोर वाई, तो four y four y eight y. फिर देखिए माइनस एट, यही आंसर, ठीक। नेक्स्ट देखिए वैसा ही है, two x square three x minus seven, three x square minus five x plus four. तो देखिए टू एक्स स्क्वायर का Multiplication पूरे में, इस पूरे में, फिर प्लस थ्री एक्स का Multiplication पूरे में देखिए, फिर माइनस सेवन का Multiplication पूरे में, फिर टू एक्स स्क्वायर को सब में बारी बारी से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री एक्स को भी बारी बारी से सब में मल्टीप्लाई और सेवन का भी मल्टीप्लाई। तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, समझ में आएगा, ठीक है। नहीं आएगा तो हमको बोलिएगा, बना हुआ है, ले लिए होंगे स्क्रीनशॉट। नेक्स्ट देखिए आगे है कि multiply this by this and verify your result for A बराबर टू एंड बी बराबर थ्री। दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो minus two by three A square B और six by five A cube B square. तो पहले नंबर नंबर से मल्टीप्लाई होगा, माइनस टू बाई थ्री और सिक्स बाई फाइव देखिए मल्टीप्लाई हो गया। यहाँ ए का पावर टू है, ए का पावर थ्री है, तो क्या हो जाएगा ए के पावर टू प्लस थ्री। यहाँ बी का पावर वन, बी का पावर टू, तो बी के power three, one plus two, तो ये इतना हो गया। अब क्या करेंगे कि ए के जगह टू और बी के जगह थ्री रखेंगे एल एच एस में भी और आर एच एस में भी। एल एच एस कौन है, ये जो क्वेश्चन है ये वाला एल एच एस है, ठीक है। इस एल एच एस में ए के जगह कितना रखेंगे, टू और बी के जगह थ्री, देखिए रखे हैं minus two by three, A के जगह टू तो टू के power two three, six by five, two के पावर थ्री थ्री स्क्वायर। इसको आपस में मल्टीप्लाई करने पर आएगा इतना three thousand two hundred fifty six by five. फिर आर एच एस मतलब जो रिजल्ट आया है इसमें भी ए के जगह टू और बी के जगह थ्री रख दिए, देखिए इसको भी मल्टीप्लाई करने पर सेम रिजल्ट आया। Means L H S R H S equal है, this is the verification of result, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो दो बार तीन बार देखिएगा, ठीक है, अगर पूरा जब समझ में आ जाएगा फिर इस वीडियो में जो क्वेश्चंस दिया है उसको बनाना है पहले, और उसके बाद फिर आपको एक्सरसाइज बनाना है, ठीक। जो भी डाउट्स होगा हमको फ़ोन कीजिए, बताइए, ठीक है। मिलते हैं फिर अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।